हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to Biology By Neha Binwal. And आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे about the life cycle of Aspergillus. Aspergillus की लाइफ साइकिल के बारे में आज हम पढ़ेंगे। इन डिटेल वीडियो ये होगी Aspergillus की, ठीक है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर में जो भी वीडियोस मैं डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और मैं अपने चैनल पे वीडियोस लेके आती हूँ रिलेटेड टू बायोलॉजी, जैसे कि मेरे चैनल का नाम ही है Biology By Neha Binwal. सो आप लोग बायोलॉजी से के फील्ड से अगर रिलेटेड हैं, बॉटनी के स्टूडेंट हैं, जूलॉजी के स्टूडेंट हैं, मास्टर्स लेवल के, ग्रेजुएशन लेवल के, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं या नीट लेवल के भी स्टूडेंट हैं, इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल के स्टूडेंट हैं, तो डेफिनेटली ये चैनल आप लोगों के लिए ही है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने फोटोग्राफ्स लगाई हुई हैं, ये Aspergillus की हैं, ये भी आप लोग देख सकते हैं फोटोग्राफ्स। ये वाली भी Aspergillus है, ये भी पूरा Aspergillus की माइक्रोस्कोपिक फोटोग्राफ्स हैं। अगर हम Aspergillus को देखें तो ये हमें एक, अगर <clears throat> देखें तो एक ब्लैक मोल्ड भी हम इसको बोलते हैं, ठीक है। ब्लैक और ब्लू ग्रीन कलर का ये फंगस होता है। इस तरीके से इसके हमें कोनिडिया दिखते हैं लगे हुए, ठीक है। ये कोनिडियोफोर है और इस कोनिडियोफोर में ये हमें क्या दिख रहे हैं, इसके कोनिडिया दिख रहे हैं, तो इसको हम बोलते हैं Aspergillus, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो, सबसे पहले हम इसका Systematic Position अगर देखें तो Systematic Position की अगर हम बात करें तो <clears throat> it belongs to kingdom Mycota, division Eumycota, sub division Ascomycotina, class Plectomycetes, order Eurotiales या फिर हम इसको एस्परजिलेल्स भी बोलते हैं, फैमिली यूरोटिएसी या फिर एस्परजिलेसी, जीनस जो हम पढ़ रहे हैं Aspergillus पढ़ रहे हैं, इसको यूरोटियम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। The genus Aspergillus is represented by about 132 species, is a saprophytic fungus. Aspergillus किस तरीके की फंगस है? सेप्रोफिटिक फंगस है और अबाउट 132 स्पीसीज इसकी अभी नोन है और ये वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट में हमें देखने को मिल सकती है। वाइड रेंज यानी कि ये कोई, कोई एक पर्टिकुलर हैबिटेट पे नहीं मिलेगी हमें, बहुत से हैबिटेट्स में हमें ये देखने को मिलती है। और ये किस तरीके की फंगस है? सेप्रोफिटिक फंगस है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। Species like Aspergillus niger, Aspergillus flavus, Aspergillus repens, Aspergillus candidus and Aspergillus fumigatus commonly grow in fruits. जो कॉमनली फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में आप देखोगे फ्रूट या वेजिटेबल कुछ दिन के लिए रखा और वो सड़ने लगता है, तो उस पर क्या आएगा, सबसे पहले Aspergillus का इन्फेक्शन आता है, ठीक है।
पिकल्स होते हैं हमारे घर में, अचार खराब हो जाते हैं, जैम खराब हो जाती है, जेलीज खराब हो जाती हैं, तो उसमें किसका इन्फेक्शन होता है? Aspergillus की स्पीसीज का। और उनमें से कुछ कॉमन स्पीसीज यहाँ पे दी हुई है, इन्हीं में से कुछ कॉमन स्पीसीज का इन्फेक्शन होता है। They are also found on paper, leather, textile, soil and even in the air. Aspergillus हमने ऑलरेडी पढ़ा कि ये वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट्स में हमें देखने को मिलेगी, तो ये फ्रूट्स में भी होती है, वेजिटेबल में भी ग्रो करेंगी, ठीक है। पेपर अगर कहीं पे गीला पेपर है, सड़ रहा है, तो वहां पे भी हमें देखने को मिलेगी। लेदर में भी ये फंगस लग जाती है, लेदर में तो ऑब्वियसली आपने सुना होगा कि उसमें फंगस लग जाती है। टेक्सटाइल है, सॉइल है, इवन इन द एयर में भी क्या होता है, Aspergillus के जो कोनिडिया है, स्पोर्स है, वो घूमते रहते हैं, ठीक है। Some species of Aspergillus are found parasite on plants causing crown rot of groundnut. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ स्पीसीज Aspergillus की क्या है, प्लांट में डिजीज भी कॉज करती है, ठीक है। ये सिर्फ सेप्रोफिटिक ही नहीं है, मतलब ये सिर्फ सड़ी गली चीजों पे ही नहीं ग्रो करेगी, ये क्या करती है, एज अ पैरासाइट भी हमें देखने को मिलती है और प्लांट्स को इन्फेक्ट करती है, ठीक है। कौन सी डिजीज करती है ये? Crown rot of groundnut and boll rot of cotton, ठीक है। रॉट डिजीज ये करती है मेनली, अगर हम <clears throat> मेजरली अगर हम इसकी बात करें तो। Species like Aspergillus niger, Aspergillus flavus, Aspergillus fumigatus cause aspergillosis in animal and humans. Animal और ह्यूमंस में Aspergillus की कुछ स्पीसीज हैं, वो क्या करती हैं, कौन सी डिजीज कॉज करती हैं, aspergillosis करती है। जैसे म्यूकर और राइजोपस के केस में हमने देखा था वो म्यूकर माइकोसिस कर रही थी, वैसे ही Aspergillus की कुछ स्पीसीज ह्यूमंस में और एनिमल्स में क्या करती है, aspergillosis की प्रॉब्लम कॉज करती है। अब यहाँ पे अगर हम फोटोग्राफ देखें तो ये मॉर्फोलॉजी है Aspergillus की, ये हमें उसका फूड सेल देखने को मिल रहा है। फिर उस फूड सेल जो माइसीलियम है हमारा, उसमें से कोनिडियोफोर का डेवलपमेंट होगा। ये जो इरेक्ट स्टॉक्ड स्ट्रक्चर है वो क्या है, कोनिडियोफोर है। कोनिडियोफोर क्या होगा, फिर स्वेल अप होगा, वो एक वेसिकल का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। ये यहाँ पे हमें एक वेसिकल दिख रही है,
हाँ।
यहाँ पे हमें एक वेसिकल दिख रही है। फिर वो वेसिकल में से क्या निकलेंगे, stigmata, primary stigmata, secondary stigmata निकलेंगे।
हाँ
ये जो ऑरेंज कलर के आपको दिख रहे हैं ये प्राइमरी स्टिग्मेटा है। फिर इसके ऊपर जो ये ग्रीनिश ग्रीनिश कलर के दिख रहे हैं वो सेकेंडरी स्टिग्मेटा है।
नहीं मैम
फिर उसके ऊपर हमें क्या देखने को मिलेंगे, चेन ऑफ कोनिडिया देखने को मिलेंगे, ठीक है।
वो
ये चेन दिख रही है अब हमें कोन कोनिडिया की, ठीक है।
हाँ जो मैंने लिंक भेजा था तो वही वाला पेज खुला था जहाँ मेरे को हुआ था।
तो इस तरीके से हमें Aspergillus का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। पहले उसमें कोनिडियोफोर होगा, कोनिडियोफोर से वेसिकल का डेवलपमेंट होगा, वेसिकल से प्राइमरी स्टिग्मेटा निकलेंगे, फिर सेकेंडरी स्टिग्मेटा और फिर conidio conidia, chain of conidia, ठीक है।
हाँ बोल रहे थे आपके।
Now see, जो Aspergillus फ्लेवस है हमारा, ये क्या करता है, it contaminates groundnuts and other dry food stuffs and it produces some toxic substances जिसको हम बोलते हैं एफ्लाटॉक्सिन। ये आपको नाम याद रखना है कि एफ्लाटॉक्सिन कौन सी फंगस से सिक्रीट होता है, ठीक है। Aflatoxin is secreted by Aspergillus. Aspergillus क्या करती है, हमारी जो भी ग्राउंडनट्स होती हैं और मूंगफली और जो हमारे ड्राई फूड स्टफ होते हैं उनको क्या करती है, कंटेमिनेट करती है और उनमें से धीरे धीरे क्या करती है, फिर एक टॉक्सिक सब्सटेंस का रिलीज करती है जिसको हम बोलते हैं एफ्लाटॉक्सिन। बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो एफ्लाटॉक्सिन कैसा, उसका नेचर कैसा होता है, कार्सिनोजेनिक नेचर होता है, इट कैन कॉज कैंसर, ठीक है। अगर किसी ड्राई फ्रूट में या फिर ग्राउंडनट में Aspergillus फ्लेवस पर्टिकुलरली इसका कंटेमिनेशन है और उसको हमने अपनी बॉडी के अंदर इनटेक कर लिया है और उसमें ऑलरेडी एफ्लाटॉक्सिन का सिक्रीशन हो चुका है, उसका प्रोडक्शन हो चुका है, तो इट मे बी कैंसरस, ठीक है। उसका नेचर एफ्लाटॉक्सिन का कार्सिनोजेनिक नेचर होता है तो वो कैंसरस हो सकता है। इसीलिए जो भी हमारे ड्राई फूड स्टफ होते हैं, ड्राई फूड जितने भी होते हैं, अगर उनमें इन्फेक्शन होता है, किसी भी तरीके का कंटेमिनेशन अगर उनमें होता है, तो वो हमें इनटेक उसका नहीं करना चाहिए, ठीक है, उसको अवॉइड करना चाहिए। Several species of Aspergillus are used in various industries, especially in the production of organic acids like enzyme, fats, vitamins and antibiotics. कुछ कुछ स्पीसीज Aspergillus की इंडस्ट्रीज में भी यूज होती हैं, किस किस के प्रोडक्शन के लिए, ऑर्गेनिक एसिड्स के प्रोडक्शन के लिए, कुछ एंजाइम्स के लिए, फैट के लिए, विटामिन्स के लिए और एंटीबायोटिक्स के लिए भी यूज होती हैं, ठीक है। अब अगर इसका Vegetative Structure देखें हम Aspergillus का, तो उसका जो माइसीलियम होता है वो वेल डेवलप्ड होगा, प्रोफ्यूजली ब्रांच्ड होगा, ठीक है, अच्छे से उसमें ब्रांचेस देखने को मिलेंगी, सेप्टेट होगा, ठीक है, एस्कोमाइसीट्स का मेंबर है, एस्कोमाइकोटिना का मेंबर है, तो सेप्टेशन वहां पे हमें देखने को मिलेंगे। Consist of interwoven masses of hyphae, वहां पे हाइफी भी देखने को मिलेगा। माइसीलियम, बहुत सारे माइसीलियम एक साथ मिलके हाइफी का प्रोडक्शन करते हैं, हाइफी बहुत सारी मिलके माइसीलियम को प्रोडक्शन करती है, ठीक है। The cells of the hyphae are multinucleated. Cells कैसे होंगी, मल्टीन्यूक्लिएटेड होंगी हाइफी की। And mostly one type of nucleus is present, that is hypha is, जो भी हाइफी होगा वो कैसा होगा, होमोकैरियोटिक होगा, मल्टीन्यूक्लिएटेड होगा, लेकिन एक ही तरीके का वहां पे हमें क्या देखने को मिलेगा, न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, तो उसको हमने बोल दिया होमोकैरियोटिक, ठीक है। अगर हम देखें इस तरीके का, ये हमारा हाइफी होगा, ठीक है, ये हमारा हाइफी है, इसमें क्या है, बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे और वो एक ही तरीके के न्यूक्लियस होंगे, ठीक है। ये तो इसको हम बोलते हैं क्या, होमो होमोकैरियोटिक। ठीक है, अब रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो Aspergillus में हमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन फ्रेगमेंटेशन के थ्रू देखने को मिलेगा। कोई भी हाइफी का या माइसीलियम का पार्ट ब्रेक हुआ तो वो फिर क्या करेगा, वापस से रीजनरेट कर जाएगा। तो वो सिंपली जैसे फ्रेगमेंटेशन हम पढ़ते हैं बचपन से, वही है फ्रेगमेंटेशन यहाँ पे भी। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अगर हम देखें तो मेनली Aspergillus एसेक्सुअली ही रिप्रोड्यूस करता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही इसका क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें कोनिडिया के थ्रू टेक प्लेस करेगा, कोनिडिया का प्रोडक्शन होगा। कोनिडिया कहाँ प्रोड्यूस होंगे, कोनिडियोफोर्स में प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, conidia are produce on characteristic conidiophore. Some cell of the somatic hyphae grow more rapidly and these cells are known as foot cells. कुछ कुछ सेल्स जो होती हैं हाइफी की बहुत तेजी से ग्रो करती हैं, रैपिडली ग्रो करती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, फुट सेल बोलते हैं। ठीक है, वो फुट सेल फिर क्या करेंगी, ऊपर को क्या करेंगी, एक इरेक्ट ब्रांच का डेवलपमेंट करेंगी। उस इरेक्ट ब्रांच को हम बोलते हैं कोनिडियोफोर। ठीक है, फुट सेल में से क्या निकलेगा, कोनिडियोफोर निकलेगा। इस तरीके से फुट सेल होगा। ठीक है, और इस फुट सेल में से ऐसे करके कोनिडियोफोर निकलेगा और फिर इस कोनिडियोफोर में एक वेसिकल बनेगा इस तरीके से, और फिर इस वेसिकल में प्राइमरी स्टिग्मेटा बनेंगे, फिर सेकेंडरी स्टिग्मेटा बनेंगे और फिर यहाँ पे ऐसे करके क्या बनेंगे, कोनिडिया बनेंगे। फिर से प्राइमरी स्टिग्मेटा, सेकेंडरी स्टिग्मेटा और फिर कोनिडिया। ठीक है, इस तरीके से हमें Aspergillus का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। ये वेसिकल क्या है, ये कोनिडियोफोर क्या होता है, ऊपर जाकर के एक अनब्रांच्ड और अनसेप्टेड एसेप्टेड स्ट्रक्चर बनाएगा और ये एक वेसिकल लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, एक टिप बनाएगा। ठीक है, इसकी जो कोनिडियोफोर की जो टिप होगी वो स्वेल अप हो जाएगी, जिसके अंदर बहुत सारा साइटोप्लाज्म इकट्ठा हो जाएगा और उस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं वेसिकल। फिर इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, वेसिकल। देखो अब ये जो स्ट्रक्चर है, several finger like projection develop on the surface of vesicle. Vesicle की सरफेस से बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन का डेवलपमेंट होगा, उनको हम क्या बोलते हैं, फिलिट्स या फिर स्टिग्मेटा। ठीक है, there may be up to three layer of stigmata on the vesicle. Three layer तक हमें स्टिग्मेटा देखने को मिल सकते हैं, यानी कि प्राइमरी स्टिग्मेटा, सेकेंडरी स्टिग्मेटा और टर्शरी स्टिग्मेटा हमें देखने को मिल सकते हैं। और फिर the vesicle of the cytoplasm is then pushed in these areas and thus finger like outgrowth are formed. अब देखो इधर से हम देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ठीक है, यहाँ से ये वाला स्टेप, फर्स्ट स्टेप है डेवलपमेंट ऑफ फूड सेल और वेजिटेटिव सेल। ये हमारी फूड सेल बन, बन रही है, फूड सेल में रैपिडली डिवीजन होगा तो वो एकदम से बढ़ेगी। ठीक है, ये फूड सेल बन रही है, धीरे धीरे इसमें क्या हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है कोनिडियोफोर का। ये कोनिडियोफोर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। फिर ये कोनिडियोफोर बढ़ेगा और किसका फॉर्मेशन करेगा, ऐसे करके वेसिकल का फॉर्मेशन ये यहाँ पे कर रहा है। ठीक है, वेसिकल बना, ये हमारा वेसिकल मैच्योर हो गया, यहाँ पे बहुत सारा साइटोप्लाज्म एक्यूमुलेट हो जाएगा। अब फिर ये साइटोप्लाज्म क्या करेगा, जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन का डेवलपमेंट करेगा और वो साइटोप्लाज्म उस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन की तरफ को भी मूव करने लगेगा। ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को हम क्या बोलते हैं, फेलिड्स या फिर स्टिग्मेटा। सबसे पहले ये वाले स्टिग्मेटा बने तो इनको हमने बोल दिया प्राइमरी स्टिग्मेटा। फिर इसके ऊपर ये दूसरे बनेंगे तो इसको हमने बोल दिया सेकेंडरी स्टिग्मेटा। अगर इसके ऊपर एक और बनेंगे तो उसको हम बोल देंगे टर्शियरी स्टिग्मेटा। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलेंगे, कोनिडिया डेवलप होंगे। ये कोनिडिया है, ये कोनिडिया है, इसके ऊपर बहुत सारी कोनिडियल चेन देखने को हमें मिलेगी। फिर वो एक कोनिडिया अगर डिटैच होगा तो वो ये निकला, ये स्पोर निकला, डिटैच हुआ, कहीं भी अच्छे से पर्टिकुलर सबस्ट्रेटम पे पड़ेगा तो वो स्पोर क्या करने लगेगा, जर्मिनेट करने लगेगा। ठीक है, इस तरीके से हमें ये देखने को मिलेगा यहाँ पे asexual reproduction in case of Aspergillus. यहाँ से हमने स्टार्टिंग करी, हमें सबसे पहले फूड सेल देखने को मिला, ये फूड सेल है। ठीक है, ये फूड सेल इलोंगेट हुआ, कोनिडियोफोर का डेवलपमेंट किया, कोनिडियोफोर से फिर वेसिकल का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ पे क्या हो रहा है, वेसिकल बन रही है, वेसिकल का फॉर्मेशन हुआ। फिर ये क्या बन रहा है, स्टिग्मेटा का फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस का फॉर्मेशन हो रहा है। स्टिग्मेटा के बाद ये सेकेंडरी स्टिग्मेटा बन रहे हैं, प्राइमरी स्टिग्मेटा बने थे ये वाले, फिर ये सेकेंडरी स्टिग्मेटा बने, और ये क्या बन रहे हैं, हमारी कोनिडियल चेन बन रही है, ये कोनिडिया की चेन बन रही है। ठीक है, और फिर एक कोनिडिया अगर यहाँ से डिटैच हुआ, कोई पर्टिकुलर सबस्ट्रेटम में पड़ा, तो ये कोनिडिया क्या कर रहा है, जर्मिनेट कर रहा है और क्या बना रहा है, जर्म ट्यूब का फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, ये है कंप्लीट क्या, asexual reproduction. This is the asexual reproduction in case of Aspergillus. और यही कॉमन टाइप का जो रिप्रोडक्शन है देखने को मिलता है Aspergillus में, यही देखने को मिलता है कॉमनली। ठीक है, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो अनकॉमन होता है, बहुत ही अनकॉमन होता है Aspergillus के केस में, तो इसीलिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम पढ़ते हैं इन केस ऑफ Aspergillus. अब देखो, अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वेरी अनकॉमन है, this is very uncommon, बहुत ही कम हमें देखने को मिलेगा, बट फिर भी हम पढ़ेंगे इसको। ठीक है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कितने कितने तरीकों से टेक प्लेस करेगा, मतलब कौन कौन से इसमें प्रोसेसेस होंगी। पहला होगा डेवलपमेंट ऑफ एस्कोगोनियम, एस्कोगोनियम का डेवलपमेंट होगा, एंथ्रीडियम का डेवलपमेंट होगा। ये क्या है, हमारे सेक्स ऑर्गन है।
सेक्स ऑर्गन्स का डेवलपमेंट होगा, फिर फर्टिलाइजेशन होगा, फिर एस्कस का डेवलपमेंट होगा और उसके अंदर एस्को कार्प बनेगा और फिर एस्कोस्पोर्स बनेंगे। एस्कस यानी कि एक ये इस तरीके से एस्कस का डेवलपमेंट होता है और इसके अंदर एट एस्कोस्पोर्स डेवलपमेंट, उनका डेवलपमेंट होता है, ठीक है। ये एस्कस का डेवलपमेंट हुआ और इसके अंदर क्या बनेंगे, एस्को स्पोर, ठीक है, ये एस्कोकार्प। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फोर प्रोसेसेस के थ्रू टेक प्लेस करेगा। देखो अब अगर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखें Aspergillus के केस में तो सिंपल सा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमें देखने को मिलेगा। सिंपली थ्रू गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट के थ्रू यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। आप ये देख रहे हैं ए वाला पार्ट, ये माइसीलियम होगा, ये हाइफी होगा, इनमें से कोई एक पार्ट क्या करेगा, एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम की तरह बिहेव करेगा। जो भी हाइफी का पार्ट एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम की तरह बिहेव करेगा उसमें क्या डेवलपमेंट हो जाएंगे at the time of reproduction, वहाँ पे सेप्टा का डेवलपमेंट होने लगेगा, ठीक है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे सेप्टा का डेवलपमेंट होने लग गया है, ये सेप्टा का डेवलपमेंट हो गया है। तो इस तरीके से जो हाइफी होंगे वो हमारे जो रिप्रोडक्टिव सेल की तरह बिहेव करेंगे, उनमें at the time of reproduction वहाँ पे सेप्टा का फॉर्मेशन होने लगेगा। ये आपको दिख रहा है एस्कोगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों एक दूसरे के नज़दीक ग्रो करेंगे, ठीक है, ताकि वहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट वहाँ पे हो सके, ठीक है। ये सी वाले पार्ट में आप देख रहे हैं कि ये एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम दोनों एक दूसरे के क्लोजली क्या कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। फिर इस वाले पार्ट में हम देखेंगे कि यहाँ पे जो वॉल फर्टिलाइजेशन होगा, जो फ्यूजन होगा, वॉल ऑफ कॉन्टैक्ट जो होगी एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम की, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये डिसॉल्व हो जाएगी और दोनों के जो न्यूक्लियाई होंगे वो इंटरमिक्स हो जाएंगे। डी वाले पार्ट में क्या हो गया, यहाँ पे फ्यूजन हुआ, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट के थ्रू फ्यूजन हुआ और ये हमें देखने को मिल रहा है क्या, एक सेल में हमें दो न्यूक्लियाई देखने को मिल रहा है, पेयरिंग ऑफ न्यूक्लियाई देखने को मिल रहा है, एक फीमेल वाला न्यूक्लियाई और एक मेल वाला न्यूक्लियाई, हमें एक सेल में दो न्यूक्लियाई यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। इस तरीके से ये पूरा स्ट्रक्चर अरेंज्ड होगा और ये क्या है, इनकी फ्रूटिंग बॉडी होती है, क्लिस्टोथीसियम टाइप की fruiting body, different type of fruiting bodies भी मैंने ऑलरेडी लेक्चर अपलोड किया हुआ है इन एस्कोमाइकोटिना में कौन कौन सी टाइप की फ्रूटिंग बॉडीज होती हैं वो भी आप देख सकते हैं। तो क्लिस्टोमाई क्लिस्टोथीसियम यहाँ पे फ्रूटिंग बॉडी हमें देखने को मिलती है, उसमें हमें ये देखने को मिलेंगे कि जो एक सेल है उसमें दो न्यूक्लियाई देखने को मिल रहे हैं। अब धीरे धीरे क्या होगा, ये एक सेल, अभी यहाँ पे फ्यूजन नहीं हुआ है, ठीक है, तो ये एक सेल और ये दूसरा वाला सेल क्या करेंगे, इलोंगेट होके इनमें क्या होगा, डिवीजन होगा, ठीक है, इनमें डिवीजन होगा। और फिर उसके बाद एक क्रोजियर स्ट्रक्चर बनेगा। क्रोजियर को हम बोलते हैं एक हुक शेप्ड स्ट्रक्चर। ये आप देख रहे हैं एक हुक शेप्ड स्ट्रक्चर, ये वाला स्ट्रक्चर एक हुक शेप्ड स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा। कैसे क्लैंप क्लैंप जैसे बनता है ना बेसिडियोमाइसीट्स में क्लैंप फॉर्मेशन होता है, उसी तरीके से यहाँ पे क्रोजियर का फॉर्मेशन होगा, एक हुक लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होगा, जिसमें जो ये ऊपर हमें दिख रहा है स्ट्रक्चर, ये ये किसकी तरह बिहेव करेगा, धीरे धीरे जैसे इसमें डेवलपमेंट होगा ये एस्कस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। एस्कस एक आप एक सैक लाइक स्ट्रक्चर समझ सकते हैं, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर समझ सकते हैं, जो कि क्या करेगा, जिसके अंदर एस्कोस्पोर्स बनेंगे, ठीक है। ये एस्कस के अंदर क्या बनेंगे हमारे, एस्कोस्पोर्स बनेंगे। अब ये जो स्ट्रक्चर है, जो ये डाइकैरियन है ये वाला, ठीक है, डाइकैरियन इसको हम बोलेंगे। दो तरीके के यहाँ पे न्यूक्लियस है, एक न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, फिर दूसरा न्यूक्लियस, अब एक से दो न्यूक्लियस बनेंगे, दो से चार न्यूक्लियस बनेंगे, और इसी तरीके से एक एस्कस में यहाँ पे हमें देखने को मिलेंगे क्या, एट एस्कोस्पोर हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। जब एक एस्कस कंप्लीटली मैच्योर हो जाएगा तो उस एस्कस के अंदर हमें एट एस्कोस्पोर्स देखने को मिलेंगे, और ये एस्कोस्पोर फिर कोई भी अगर प्रॉपर हैबिटेट में गिरेंगे तो वहां पे से वो क्या करेंगे, जर्मिनेट करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये एस्कस से जर्म ट्यूब निकली, ये जर्मिनेट हो रही है। फिर एस्कस में से ये जर्म ट्यूब निकलने के बाद जब जर्मिनेट होगा तो फिर ये वापस से अपना क्या बनाएगा, एक प्रॉपर माइसीलियम बनाएगा, ठीक है। इसी तरीके से हमें ये देखने को मिलेंगे। ये वॉल ऑफ क्लिस्टोथीसियम हमें ये देखने को मिलेगी। ये सब क्लिस्टोथीसियम के अंदर ही चलेगा काम, ठीक है। ये क्लिस्टोथीसियम, ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई हुई है अलग से एक स्ट्रक्चर के बारे में बात हो रही है, लेकिन ये पूरी प्रोसेस चलेगी किसके अंदर, जो हमारी फ्रूटिंग बॉडी है क्लिस्टोथीसियम के अंदर ही चलेगी। फिर उसके अंदर से ये एस्कोस्पोर्स क्या होंगे, वहां से बाहर रिलीज होंगे, ठीक है। ये है ओवरऑल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसी तरीके से Aspergillus में टेक प्लेस करता है, और कुछ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन Aspergillus के केस में। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसमें कि वो कैसे टेक प्लेस करता है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अगर हम देखें तो सिंपली गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट के थ्रू होता है, ठीक है। दोनों गैमेटेंजिया के बीच में कॉन्टैक्ट होगा, जो point of contact of wall होगी वो पॉइंट डिसॉल्व होगा, आपस में न्यूक्लियस की शेयरिंग होगी और फिर उनमें डिवीजन होगा, एक क्रूजियर स्ट्रक्चर बनेगा, क्रूजियर स्ट्रक्चर बनेगा जो कि एस्कस का फॉर्मेशन करेगा, और एस्कस में एट एस्कोस्पोर्स बनेंगे, और वो एट एस्कोस्पोर जब भी रिलीज होंगे एनवायरनमेंट में, जहाँ पे भी पर्टिकुलर सबस्ट्रेटम में पड़ेंगे तो वो जर्मिनेट करेंगे। और ये सब प्रोसेस होगी कहाँ, क्लिस्टोथीसियम के अंदर होगी। ये फ्रूटिंग बॉडी है, ठीक है, एक हॉलो बॉल लाइक स्ट्रक्चर हम बोल सकते हैं क्लिस्टोथीसियम को।
अगर क्लिस्टोथीसियम के बारे में डिटेल वीडियो देखनी है आपने तो वीडियो के एंड में मैं वो वीडियो प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि क्लिस्टोथीसियम कैसा स्ट्रक्चर है। So that's all for today's video. Thank you so much for watching my video. If you like my video, please like my video, share my video with your friends, comment down below आपको वीडियो कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में नोटिफिकेशंस से आप लोग छूटे ना रहें, और कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे भी आप लोग वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप लोग मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much for watching my video.